माला सेरी ढूंगरी की साडू माता की सवाई भोज महराज की सवाई भोज महराज की देव नारायन भगवान की साडू माता गुर्जरी की इतपो भुमी महा दानी बगलाव सुर्भीरारी कर्म भुमी और देव नारायन भगवान री जनव भुमी माला सेरी ढूंगरी न मारो पनाम श्री हेमराज जी गुजर श्री सुरेश दाश जी दीपक पातिल जी राम प्रशाद दाबाई जी अर्जुन मेगवाल जी सुभास बहडिया जी और देश भर्चे पधारे मेरे प्यारे भाई और बहनों आज इस पावन अवसर पर भगवान देव नाराण जी का बुलावा आया और जब भगवान देव नाराण जी का बुलावा आये और कोई मोका छोडता है क्या मैं भी हाजीर हो गया और आप याद रखिये ये कोई प्रधान मंत्रिया नहीं आया है मैं पूरे मैं पूरे भक्ति भाव से आपी की तरह एक यात्री के रूप में आशिर्वार लेने आया है आपों अभी मुझे यग्यशाला में पुरुना होती देने का भी सवभागे मिला मेरे लिए ये भी सवभागे का विशह है कि मुझ जैसे एक सामान्य व्यक्ति को आज आपके बीच आकर के भगवान देवनाराण जी का और उनके सभी भक्तों का आशिरवाद प्राप्त करने का ये पुन्य प्राप्त हुआ है भगवान देवनारायन और जनता जनारदान दोनों के दर्शन करके मैं आज धन्य हो गया हूं कि देश भर्चे यहां पधारे कि सभी सत्धावनों की भाती कि मैं भगवान देवनारायन से अनवरत राष्ट्र सेवा के लिए गरीबों के कल्यान के लिए आशिरवाद मांगने आया हूं साथियों ये भगवान देवनारायन का एक हजार एक सो ग्यारवा अवतरण दिवस है सप्ता भर्चे यहां इससे जुड़े समारों चल रहे हैं जितना बड़ा ये अवसर है उतनी ही भव्यता उतनी दिव्यता उतनी ही बड़ी भागिदारी गुर्जर समाज ने सुनिशित की है इसके लिए मैं आप सभी को बढ़ाई देता हूं कि समाज के प्रत्यक व्यक्ति के प्रयास की सराना करता हूं कि भाईवर बैनों कि भारत के हम लोग कि हजारों वर्षों पुराने कि अपने इतिहास कि अपनी सब्यता कि अपनी संस्कृति पर गर्व करते हैं दुनिया की अनेक सब्विताएं समय के साथ समाप्त हो गई परिवर्तनों के साथ खुद को ढाल नहीं पाई भारत को भी भावगोलिक सांस्कृति सामाजी और वैचारिक लुप से तोड़ने के बहुत प्रयास हुए लेकिन भारत को कोई भी ताकत समाप्त नहीं कर पाई भारत सिर्फ एक भुभाग नहीं है बल्कि हमारी सब्विता की संस्कृति की सद्भावना की संभावना की एक अभिव्यक्ति है इसलिए आज भारत अपने भववशाली भविष्य की नीव रख रहा है और जानते हैं इसके पीशे सबसे बड़ी प्रेड़ा सबसे बड़ी शक्ति क्या है किसकी सक्ति से किसके आशिरवात से भारत अटल है अजर है अमर है मेरे प्यारे भाईयों और बहनों यह शक्ति हमारे समाज की शक्ति है देश के कोटी कोटी जनों की शक्ति है भारत की हजारों वर्षों की यात्रा में समाज सक्ति की बहुत बड़ी भूमी का रज़ी हमारा यह सवभाग्य रहा है कि हर महत्वपुन काल में हमारे समाज के भीतर से ही एक ऐसी उर्जा निकलती है जिसका प्रकाश सब को दिशा दिखाता है सब का कल्यान करता है भगवान देव नाराण भी ऐसे ही उर्जा पुंज थे अवतार थे जिनोंने अत्याचारियों से हमारे जीवन और हमारी संस्कृति की रक्षा थी बेरुप में मात्र मात्र 31 वर्ष की आयू बिताकर जन्मानस में अमर हो जाना सर्वसिद्ध अवतार के लिए ही संभव है उन्होंने समाज में फैली बुराईयों को दूर करने का साहस किया समाज को एक जूड किया सम्रस्ता के भाव को फैलाया भगवान देव नारायन ने समाज के विबिन वर्गों को साथ जूड कर आदर्श व्यवस्ता कायम करने की दिशा में काम किया यही कारण है कि भगवान देव नारायन के प्रती समाज के हर वर्ग में स्रद्धा है आस्था है इसलिए भगवान देव नारायन आज भी लोक जीवन में परिवार के मुख्या की तरह है उनके साथ परिवार का सुख दुख बाटा जाता है भाई और भेनों भगवान देव नारायन ने हमेशा सेवा और जन कल्यान को सर्वोच्चता दी यही सीख यही प्रिणा लेकर हर स्रद्धालू यहां से जाता है जिस परिवार से वे आते थे वहां उनके लिए कोई कमी नहीं थी लेकिन सुख सुविधा के बजाय उन्होंने सेवा और जन कल्यान का कठीन मार्ग चुना अपनी उर्जा का उप्योग भी उन्होंने प्राणी मात्र के कल्यान के लिए किया भाई और बहनों भला जी भला देव भला बला जी भला देव भला इसी उद्गोष में भले की कामना है कल्यान की कामना है भागवान देव नारण ने जो रास्ता दिखाया है वो सबके साथ से सबके विकास का है आदेश इसी रास्ते पर चल रहा है बीते आठ नव वर्षों से देश समाज के हरुस वर्ग को ससक्त करने का प्रयास कर रहा है जो उपेक्षित रहा है बंचीत रहा है बंचीतों को वरियता इस मंत्र को लेकर के हम चल रहे हैं आप याद करिए राशन मिलेगा या नहीं कितना मिलेगा ये गरीब की कितनी बड़ी चिंता होती थी आज हर लाभार्थी को पूरा राशन मिल रहा है मुप्त मिल रहा है अस्पताल में इलाज की चिंता को भी हमने आउश्मान भारत योजना से दूर कर दिया है गरीब के मन में घर को लेकर टॉइलेट बिजली गैस कनेक्शन को लेकर चिंता हुआ करती थी वो भी हम दूर कर रहे हैं बैंक से लिन देन भी कभी बहुत ही कम लोगों के नसीब होती थी आज देश में सभी के लिए बैंक के दरवाजे खुल गए हैं साथियों पानी का क्या महत्व होता है कि राजस्तान से बहला बहतर कौन जान सकता है लेकिन आजहादी का नेक दसकों बाद भी देश के सिरफ तीन करोड परिवारों तक ही नल से जल की सुविदा थी सोला करोड से जादा ग्रामिर परिवारों को पानी के लिए संगर्ष करना पड़ता था बीते साड़े तीन वर्षों के बीतर देश में जो प्रयास हुए है उसकी वज़े से अब ग्यारा करोड से जादा परिवारों तक पाइप से पानी पहुंच चुक लगा है देश में किसानों के खेट तक पानी पहुंचाने के लिए भी बहुत व्यापक काम देश में हो रहा है सिंचाई की पानमपारिक योजनाओं का विस्तार हो यार फिर नई टेकनिक के सिंचाई किसान को आज हर संबहों मदद दी जा रही है छोटा किसान जो कभी सरकारी मदद के लिए तरस्ता था उसे भी पहली बार पी एम किसान सम्मान निदी से सीधी मदद मिल रही है यहां राजस्तान में भी किसानों को पी एम किसान सम्मान निदी के तहर पंद्रा हजार करोड रुपिय से अधिक सीधे उनके बैंक खातों में बेजे गए है साथियों बगवान देवनाराण ने गव सेवा को समाज सेवा का समाज के ससक्ति करन का माध्यम बनाया था बीते कुछ वर्षों से देश में भी गव सेवा का ये भाव निरंतर शसक्त हो रहा है हमारे यहां पशुओं में खूर और मूँ की बिमारिया खूर पका और मूँ पका कितनी बड़ी समस्या थी ये आप अच्छी तरह जानते हैं इससे हमारी गायों को हमारे पशुदन को मुक्ति मिले इसलिए देश में करोडों पशुओं के मुप्त ठिका करन का बहुत बड़ा अभियान चल रहा है देश में पहली बार गव कल्यान के लिए राष्ट्रिय काम देनु आयोग बनाया गया है राष्ट्रिय गोकुल मिसन से वैज्ञानिक तरीकों से पशुपालन को प्रोजशाहित करने पर बल दिया जा रहा है पशुधन हमारी परंपरा हमारी आस्ता का ही नहीं बलकि हमारे ग्रामिड अर्थतंत्र का भी मजबुत हिस्सा है इसलिए पहली बार पशुपालकों के लिए भी किसान क्रेडिट कार की सुविदा दी गई है आज पूरे देश में गोबर्दन योजना भी चल रही है ये गोबर सहीद खेती से निकलने वाले कच्रे को कंचन में बदलने का अभियान है हमारे जो डेरी प्लांट है ये गोबर से पैदा होने वाली बीजली से ही चले इसके लिए भी प्रयास किये जा रहे है साथियों पिछले वर्ष स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मैंने लाल के लिए से पंच प्राणों पर चलने का आग्र किया था उद्देश यही है कि हम सभी अपनी विरासत पर गर्व करें गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकले और देश के लिए अपने कर्तब्यों को याद रखे अपने मनिश्यों के दिखाए रास्तों पर चलना और हमारे बलिदानियों हमारे शूर्विरों के शौरिय को याद रखना भी इसी संकल्प का हिस्सा है राजस्तान तो दरोहरों की धर्ती है यहां स्रजन है उत्साह और उत्सों भी है परिश्रम और परुपकार भी है शौर्य यहां गर-गर के संस्कार है रग राग राजस्तान के परियाय है उत्राही महत्वा यहां के जन जन के संगर्ष और संयम का भी है यह प्रेरनास्थली भारत के अनेक गवरवशाली पलों की व्यक्तित्व की साक्षी रही है तेजासी से पाबु जी तक गोगा जी से रामदेव जी तक बपा रावल से महाराणा प्रताप तक यहां के महापुरुषों जननायकों लोक देवताओं और समाज सुधारकों ने हमेशा देश को रास्ता दिखाया है इतिहात का शाहिदी कोई कालखन है जिसमें इस मिट्टी ने राष्ट के लिए प्रेरना न दी हो इसमें भी गुर्जर समाज शौर्य पराक्रम और देश भक्ति का परियाय रहा है राष्ट्र रक्षा हो या पिर संस्कृति की रक्षा गुर्जर समाज ने हर कालखन में प्रहरी की बुमी का निभाई है क्रांती वीर भूपसी गुर्जर जीने विजैसी पथिक के नाम से जाना जाता है उनके नेत्रुत्र में विजोलिया का किसान अंदोलन आजादी की लड़ाई में एक बड़ी प्रेरना था कोतवाल दन सींजी और जोगराज सींजी ऐसे अनेग युद्धा रहे हैं जिनों ने देश के लिए अपना जीवन दे दिया यही नहीं राम प्यारी गुर्जर पन्ना धाय जैसी नारी शक्ति की ऐसी महान प्रेणाएं भी हमाय हर पल प्रेरीत करती है यह दिखाता है कि गुर्जर समाज की बेहनों ने कि गुर्जर समाज की बेटियों ने कितना बड़ा योगदान देश और संस्कृति की सेवा में दिया है और यह परंपरा आज भी निरंतर सम्रद्य हो रही है यह देश का दुर्भाग्य है कि ऐसे अंगिनित सेनानियों को हमारे इतिहात में वो स्थान नहीं मिल पाया जो इसके वो हकदार थे जो उन्हें मिलना चाहिए था लेकिन आज का भारत नया भारत बीते दसकों में हुई उन भूलों को भी सुधार रहा है अब भारत की संस्कृति और स्वतंत्रता की रक्षा के लिए भारत के विकास में जिसका भी योगदान रहा है उसे सामने लाया जा रहा है साथियों आज ये भी बहुत जरूरी है कि हमारे गुर्जर समाज की जो नई पीड़ी है जो युवा है वो भगवान देव नारण के संदेशों को उनकी सिक्षाओं को और मजबूते से आगे बढ़ाए ये गुर्जर समाज को भी ससक्त करेगा और देश को भी आगे बढ़ाने में इससे मदद मिलेगी साथियों 21 सदी का ये कालखन भारत के विकास के लिए राजस्तान के विकास के लिए बहुत एहम है हमें एक जुट होकर देश के विकास के लिए काम करना है आज पुरी दुनिया भारत की और बहुत उमीदों से देख रही है भारत ने जिस तरफ पुरी दुनिया को अपना सामर्त दिखाया है अपना दमखम दिखाया है उसने शुर्विरों की इस धर्ति का भी गौरों बढ़ाया है आज भारत दुनिया के हर बड़े मंच पर अपनी बात डंके की चोड़ पर कहता है आज भारत दूसरे देशों पर अपनी निर्भरता कम कर रहा है इसलिए ऐसी हर बात जो हम देश वाजियों की एकता के खिलाब है उससे हमें दूर रहना है हमें अपने संकल्पों को सिद्ध कर दुनिया की उम्मिदों पर खरा उतरना है मुझे पूरा विश्वास है कि भगवान देव नाराण जी के अशिर्वात से हम सब जरूर सफल होंगे हम कड़ा परिशन करेंगे सब मिल करके करेंगे सब के प्रयास से सिद्धी प्राप्त होके रहेगी और ये भी देखिए कैसा संजोग है भगवान देव नाराण जी का 1111 वा अवतरन वर्ष उसी समय बारत की G20 की अद्धिक्स्ता और उसमें भी भगवान देव नाराण का अवतरन कमल पर हुआ था और G20 का जो लोगो है उसमें भी कमल के उपर पूरी पृत्वी को बिठाया है ये भी बड़ा संजोग है और हम तो वो लोग है जो पैदाई सी कमल के साथ हुई है और इसलिए हमारा आपका नाता कुछ गहरा है लेकिन मैं पुझ्य संतों को प्रणाम करता हूँ इतनी बड़ी तादाद में यहां आशिरवाद देने आये है मैं समाज का भी रदय से आभार व्यक्त करता हूँ कि एक भक्त के रूप में मुझे आज यहां बुलाया बक्ती भाव से बुलाया ये सरकारी कारकम नहीं है पूरी तरह समाज की शक्ती समाज की भक्ती उसीने मुझे प्रेरीत किया और मैं आपके बीच पहुँच गया मेरी आप सब को अनेक अनेक सुपकाम नहीं है जै देव दर्बार जै देव दर्बार जै देव दर्बार